हेलो स्ट्रेंट, वेलकम टू माई चैनल, आज हैं आपको पढ़ावी टिग्नों बिट्री, चलने शुरुबात करते हैं, आपको बिटा ये प्रूब करना है, हम बिटा लैप हैंड साइड लेंगे और राइड हैंड साइड बनाएंगे, आप ध्यांदो, यहां बिटा फॉस सी पांफ़े लिगा, सबसे पहले पांफि बात करती हैं, यहां जो ऑंगल होता है, वही बिटा यहां आ जाता है, माइनस के ताहई, टिके इसी कॉंसेप्ट पे हम बिटा फॉमला भी बनाएंगे, चलिए देखें किस तरह की सबसे पहले बिटा हम देंगे left hand time ये A, ये बिटा B, cos C का पॉम्रा, ये है A square plus B square minus C square upon 2AB, ठीके ये बिटा minus C, अब cos B का पॉम्रा बनाना है, यहां देना बिटा, यदि आप cos B का पॉम्रा बनाना चाहते हैं, तो यहां क्या आएगा, B आएगा, minus C square के साथ, तो अब B तो यहां आएगा, तो यहां क्या आएगा, C, A और C बिटान मिचे आएंगे, ये फॉम्रा बन गया आपका, cos B का, अब बिटा, cos B का पॉम्रा ये होता ही, हम यहां इसकी value आपके है, A square plus C square minus B square upon 2AC, अब बच्चों ध्यांदेना, B से B cancel, C से B cancel, और ध्यांदेजे, बिटा, ये A, 2 और A, नीचे से कॉमन निकल रहा ही, ये वहने ही निकाल, क्या बच्चा बिटा आपके पास, A square plus B square minus C square, यहां बच्चा minus A square plus C square minus B square, एसे A cancel, ये 1 by 2, A square plus B square minus B square, minus का अंदर multiply करोगे, अंदर के sign बदर जादेगे, ये plus का है, माइनस का हो गया, ये plus का है, माइनस का हो गया, अब बच्चों, ये 1 by 2, ये plus का A square है, माइनस के A square से cancel, और ध्यान दो, ये B square और ये B square जुड़ गया, 2 B square, ये माइनस का C square, ये माइनस का C square जुड़ गया, माइनस का 2 C square, ये 1 by 2, आप बच्चा यहां से 2 पॉमर निकालो, क्या बचेगा, B square माइनस C square, 2 C to cancel, आपके पास बच्चा B square माइनस C square, आप जान दो, ये बच्चों, आपकी right hand side, इस तरह से बच्चों left hand side, right hand side के equal, आपको बच्चों बताना ही कि ट्राइंगल आईसो सेलस है, या right angle triangle है, बताना ही हमको कि दिया हुआ त्रिपुच, सम वी बागु त्रिपुच है, या बच्चों कोन त्रिपुच है, तो बिटा हमें इसके लिए क्या बताना हुआ, यदि हमें ये बताना ही, इसका मसलब दो side apple बतानी होगी, दो भुजाएं बराबर बतानी होगी, और बिटा हमें ये बताना ही, right angle triangle बताना ही, सम कोन त्रिपुच बताना ही, तो पार्था गुज़ च्योनम प्रूब करके बतानी होगी, चली शुर्बात करते हैं, सबसे पहले बिटा हम किसका यूज करेंगे, यहां बच्चों फॉर्म में दना ही, किसका ? कॉस एका पॉला वो होटा ही, D square प्रस C square minus A square अपॉन 2B c, दना देते ही, D square प्रस C square minus A square अपॉन 2B c, यह बिटा भी, यहां कॉस बी का भी पॉला लगेगा, तो बिटा कॉस बी का पॉला होटा ही, यह फॉर्मुला होता है कॉस्पिल का अगा जावेते हैं A square plus C square minus B square upon 2 A C अब बिटा दोनों में जो सेल है वो कैंसल हुआ 2 C to cancel C C to cancel क्या बचा बिटा इधर बचा A upon B B square plus C square minus A square यहां बचा बिटा B upon A A square plus C square minus B square ठीके अब बिटा cross multiply करेंगे A में A का multiply करूँगे A square हो जाएगा इधर से A हर जया B में B का multiply करूँगे B square हो जाएगा इधर से B हर जया cross multiply हो गया अब बच्चो A square का अंदर multiply करोँगे यह हो गया A square B square A square C square यह minus A square का A square में multiply E की पावर 4 multiply में पावर जूती है दो पावर दो पावर हो गई चार पावर ठीके इक वर टू वी स्कूर का पूरे में मुल्टिप्लाइग B square A square प्लस B square C square माइनस B square इंटू B square दीकी पावर पोर अब देखिए यह सेम हैं कैंसल हो गए अब बच्चो इसे में उधर लिया तो यहां कुछ नहीं पचेगा जीरू यह यह माइनस का A की पावर पोर है उधर गया फ्लस का यह फ्लस का A square C square है उधर गया माइनस का अब यह निकलेते हैं B square C square दीकी पावर पोर माइनस के साथ अब बिटा यह गीरो इन दोनों को बिटा आप लिख सकते हो A square माइनस B square A square प्लस B square कैसे बिटा इसका यह पॉर्णा है ठीके अब बच्चो आप इन दोनों में से C square कॉमन निकाल सकते हैं निकाल देते हैं C square कॉमन निकालोगे तो पिटा B square बचेगा और यह माइनस का बचेगा A square यह 0 यह A square माइनस B square यह A square प्लस B square अब पिटा मैं यहां से माइनस कॉमन निकालना चाहिए हूँ यह मैंने माइनस कॉमन निकाला तो पिटा इनके साइन बदर जाते हैं ये माइनस का ही प्लस का हो गया ये प्लस का ही माइनस का हो गया अब बिटा जान देना दुनों में बिटा ये कॉमन है कॉमन निकाल देने A स्क्वार माइनस B स्क्वार कॉमन क्या बचा बचा आपके पास बचा A स्क्वार प्लस B स्क्वार और माइनस C स्क्वार बचा अब बच्चों पहला पैक्टर जीव करें किसको A²-B² इकवाड़ टुजिडु तो A² इकवाल टुज़ गया भी स्क्वाड़ से स्क्वाड़ कैंसल एकवाल टुच्वार अब पिटकर एकवाल टुज़ लिया किसी ट्राइंगल में यह दी डौस रीपल आप लिए तो हम उस हो सकता है तो और नगा देते हैं A square plus B square minus C square equal to 0 गड़ा दूसरा पैक्टलगी 0 करा यह minus का C square है उधर ले जाओगे प्लस का हो गया और बिटा अबांदो यह पाइचा दोरस छुलं को बता रहा है कैसे आप जानते हो परपैंडिकलर का square plus B square equal to hypotenuse का square होता है हिंदी में बच्चों लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग बराबर पाइनल का वर्ग इसे आप परपैंडिकलर का square समझ दो इसे बेस का square और इक वल्टू में क्या है है थाइपोटेमियस का square ठीके पाइचा गुरस भी प्रूफ हुई तो बिटा हम कह सकते हैं ट्राइंगल कौन सा होगा संब कोन त्रिबुच भी होगा राइट एंगल ट्राइंगल भी होगा और यही हमें प्रूफ करना था